मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे इस चैनल में, और सीखने की श्रृंखला में हम पहुंच गए हैं आज इस टॉपिक पर। चैप्टर नंबर 88, राहु देव से संबंधित व्यापार या कार्य क्षेत्र। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, क्योंकि कई लोगों के मन में जब ऐसे ख्याल आते हैं कि बहुत जल्दी पैसा कैसे कमाया जाए, बहुत फास्ट मूविंग में कैसे करोड़पति अरबपति बनाया जाए, बना जाए या मतलब बन सकते हैं, ऐसे अगर ख्याल विचार मन में आने लगते हैं तो उस समय पे आपको इस चैप्टर की बहुत जरूरत पड़ने वाली है। क्यों? क्योंकि यदि वो ख्याल आपके पास हैं और वो जो सारी चीजें मैं आज आपको बता रहा हूं इस वीडियो में वो मैच करती है, तो समझ लीजिए राहु देव आपके लिए कहीं ना कहीं वो रास्ते खोलेंगे। लेकिन उसमें थोड़ी समझदारी और थोड़ी होशियारी या जिसे कहते हैं कि थोड़ा धैर्य, वो सब कुछ बनाए रखने की बहुत ज्यादा जरूरत है। क्योंकि ये नाम ही जो है वो अपने आप में एक मतलब आप समझ सकते हैं कि आसान नहीं है इनके साथ में किसी भी प्रकार के बिहेव को समझना। हो सकता है बहुत बड़ा आतंक मचा दे, हो सकता है बहुत बड़ा आपको बेनिफिट दे दे, लेकिन आपको उसके लिए कैपेबल होना पड़ेगा। ये दे तो बहुत कुछ सकते हैं, लेकिन आपके पास में पावर भी होनी चाहिए इसको गेन करने की। क्या वो चीजें हैं सारी, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि किस प्रकार के व्यापार या कार्य क्षेत्र से ये रिलेटेड है और उनके कार्य को करने से आपको राहु देव से संबंधित, राहु देव की सीधी नजरें या रा, रा, राहु देव की जो तीन दृष्टियां हैं ये जहां बैठ जाएं वहां से संबंधित फायदे कैसे देंगे। उसके लिए सर्वप्रथम राहु देव का योग कारक होना जरूरी है, तभी ये टॉपिक बन रहा है। मारक राहुदेव कभी व्यापार में सफलता नहीं दिला पाएंगे, बल्कि वो चल रहे व्यापार का सत्यानाश कर देंगे या जो उनसे संबंधित कार्य होगा उसमें बैंड बजा देंगे। इसलिए राहुदेव अगर कुंडली में पॉजिटिव है तो ही इस वीडियो का सारांश निकलेगा या तो ही इस वीडियो तक आने का मकसद पूरा होगा, क्योंकि इसका मतलब यही है कि हम अब जो काम करने जा रहे हैं उसमें राहुदेव जरूर साथ देंगे। देखते हैं कुछ इनके कार्य क्षेत्र। नौकरी, इसमें किस प्रकार की नौकरियां शामिल है, तो जो पब्लिसिटी वर्क होते हैं या जो सर्विसेज होती है इससे रिलेटेड जो काम होते हैं या इसमें जो नौकरी चाहिए वो इनके अंडर इनके अंतर्गत आती है, इनके अंडर में आती है। सर्कस या जो सर्कस में नौकरी करने वाले जो कलाकार होते हैं उनको मैनेज करना या उनसे सर्कस करवाना या खुद सर्कस करना, ये सब इसके अंतर्गत आता है।
बहुत उच्च लेवल का साइंटिस्ट बन सकता है ऐसा इंसान, और विशेषकर जहर विज्ञान या टॉक्सिन साइंस जो होता है, यानी किसी में जहर का असर क्या होगा या उस जहर से बचने के तरीके क्या होंगे, इस पर पूरी तरह से रिसर्च करने का एक बहुत बड़ा जो ज्ञान है वो इस इंसान के पास हो सकता है जिसका राहु देव पर सीधा इफेक्ट है कुंडली के अंदर। एंटीबायोटिक मेडिसिन या इसकी खोज करना, इसको बनाना, इसके अंतर्गत नौकरी करना या इसके अंतर्गत जो कुछ भी है इस काम से रिलेटेड नौकरी भी इनके लिए है। जासूसी कार्य, डिटेक्टिव एजेंसी, यानी एक बहुत उच्च लेवल का जासूस बनने की क्षमता Rahudev प्रदान करते हैं, या वहां किसी एजेंसी में नौकरी करने के लिए इनकी पावर या इनका, इनकी किरणें या इनका तत्व आप में मौजूद होना बहुत जरूरी है, तभी Rahudev, क्योंकि Rahudev जो है वो बहुत माइंड और बहुत शार्प तरीके से सोचने वाले हैं, यानी हम जो नहीं सोच पाते हैं वो Rahudev उस इंसान को सोचने पे मजबूर या सोचने की क्षमता देते हैं, वो डिटेक्टिव बन सकता है, क्योंकि आसान नहीं है गड़े मुर्दे उखाड़ना या बाल की खाल तक जाना, वो सब काम इस इनके अंतर्गत आते हैं। लोकसभा विधानसभा का जो मेंबर होता है, यानी कि सीधी सीधी मैं बात करूं राजनीति, अगर उसमें सफल होना है तो राहु का योगदान बहुत जरूरी है। और एक बार यहां पहुंच गए तो पेंशन भी मिलेगी और जितने दिन सर्विस रहेगी उसकी तनख्वाह भी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा। तो ये एक नौकरी, कुछ व्यापार या कुछ शामिल में इस तरह के कार्य हो सकते हैं। अब जानकारी करते हैं प्योर बिजनेस, अगर ये, क्योंकि ये जो बिजनेस है ये एक्चुअल में राहु देव के तो है ही, लेकिन ये कुंडली में जिस ग्रह के साथ या जिस ग्रह में राशि बैठी है, यानी मिला जुला असर आपको देंगे, जैसा ग्रह का रिजल्ट वो दे रहा होगा उसमें और ज्यादा बढ़ोतरी करेंगे। प्लस खुद का माइंड भी ये लगा करके, यानी खुद का तत्व दे करके आपके दिमाग को या आपके व्यापार क्षेत्र को बहुत ब्रॉड कर देंगे। तो ये Rahudev की एक खास बात है, क्योंकि इनका खुद का वजूद नहीं है, लेकिन जिसके साथ मिल गए वैसा का वैसा उसको ये कर देंगे, उसमें वैसी सफलताएं दिलवा देंगे। आइए जानते हैं व्यापार पर एक नजर। व्यापार की एक बहुत बड़ी लिस्ट है जिसमें कुछ लीगल और कुछ इलीगल दोनों तरह के व्यापार इसके अंतर्गत है। अभी तक हमने जो सात ग्रह देखे थे उसमें सबने सब हमने अच्छे ही अच्छे काम देखे थे और सबके लिए रिकमेंडेशन था कि आप कोई सा भी काम कर सकते हैं। लेकिन इस चैप्टर को बनाते समय या इस चैप्टर का जो मटेरियल है उसको देखते समय आपको जरूर ये लगेगा कि ये कार्य कुछ ऐसे हैं जो करने चाहिए और कुछ ऐसे हैं जो नहीं करने चाहिए। तो वाकई में आप सही सोच रहे हैं, क्योंकि ये सब काम करने के लिए एक आदमी को डेयरिंग भी चाहिए। इसलिए Rahudev ये सब काम करने के लिए आपको उत्साहित या प्रोत्साहित जरूर कर देंगे, लेकिन कुंडली में आपके पास में वैसी पावर भी होनी चाहिए। यानी कई चीजें ऐसी है जिसमें मंगल की जरूरत भी पड़ेगी, बुध की जरूरत भी पड़ेगी, गुरु की भी पड़ेगी, शनि की भी पड़ेगी, तो उनकी स्थिति देखने के बाद ही Rahudev से संबंधित कार्यों में हाथ डालना चाहिए, अन्यथा अर्थ का अनर्थ हो सकता है, पैसों का सत्यानाश भी हो सकता है। हालांकि जानकारी लेना या जानकारी देना मेरा काम है, वो आपको यहां पर देना है कि इनके क्या व्यापार हो सकते हैं। अगर किसी को समझ में आता है कि ये काम करने से बेनिफिट है और ये काम करने से नुकसान है, तो वो एक जानकारी सबके लिए फायदेमंद होगी। तो आइए देख लेते हैं, सट्टा, लॉटरी या बैटिंग। अभी क्रिकेट का दौर चल रहा है और बल्कि चलता ही रहता है, किसी न किसी देश की ये बैटिंग और मतलब किसी न किसी देश में सीरीज होती ही रहती है, तो ये बैटिंग आम बात सी हो गई है, लेकिन चोरी छुपे होती है। तो दोस्तों इसमें उसी को फंसना चाहिए या इसमें इसी को घुसना चाहिए जिसमें Rahudev जिसके योग कारक हो। अदरवाइज पता चलेगा कि कुछ पैसे लगाने के चक्कर में या कुछ पैसे बनाने के चक्कर में अपनी जेब की पूंजी और चली गई। तो सट्टा, लॉटरी, बैटिंग ये सब काम इसी के अंतर्गत आते हैं। और मेरी तरफ से या इस चैनल की तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आप इस कार्य को करें, बिल्कुल खाली लिखना जरूरी है क्योंकि ये इनके व्यापार हैं, बाकी रिकमेंडेशन नहीं, कभी नहीं रहेगा कि आप इसको ये करें। आकस्मिक लाभ वाले कार्य, आकस्मिक लाभ की मैं बात करूं अगर आपके सामने, तो स्कीम्स चलती है हमारे समाज में कि इतने रुपए लगाइए उतने पा लीजिए, या बड़ी-बड़ी कंपनियां, अभी एक बहुत बड़ा व्यापार चल रहा है जिसको भारत सरकार भी बैन कर चुकी है, मैं नाम नहीं लूंगा यहां पर उसका, लेकिन आपके द्वारा कमेंट बॉक्स में जरूर जानना चाहूंगा कि किस चीज की मैं बात कर रहा हूं, हल्के हल्के हिंट दे रहा हूं। तो इस प्रकार की स्कीमों में आप, स्कीमों में आपको नहीं फंसना है, जिसकी कीमत बहुत कुछ साल पहले एक दो पांच रुपए थी, आज लाखों रुपए में हो गई है। तो दोस्तों इनका कोई भरोसा नहीं है कब किस दिन बोरिया बिस्तरा समेट के चले जाए, और इनके तो ऑफिसों के भी पते नहीं है, सब काम इंटरनेट पे चल रहा है, कब किस दिन झटका लगेगा, और एक, एक दो झटके भी बीच में लग चुके हैं। तो कई बार सवाल आते हैं, ये, इस चैप्टर का मैं खुद इंतजार कर रहा था क्योंकि कमेंट बॉक्स में मेरे को ऐसे बहुत सवाल है जब से मैंने ये सीरीज शुरू की है कि सर मैं ये वाला काम कर लूं क्या, वो वाला काम कर लूं क्या। तो मेरे पास में क्या उनको कोई ठोस रीजन नहीं होता मना करने के लिए, सिर्फ बोल सकते हैं कि भैया मत करो, क्यों नहीं करो, तो वो सारी चीजें इस चैप्टर से क्लियर हो जाएगी, क्योंकि वो सारे काम ये करवाते तो हैं, फायदा भी दे सकते हैं, लेकिन अगर पता चल गया कि Rahudev थोड़ी सी भी गड़बड़ में बैठे हैं या थोड़ा सा भी चक्कर है उनके साथ में, या वो कहीं ना कहीं दिखा रहे हैं, छलावा कर रहे हैं, नुकसान दे सकते हैं, तो वहां अपने को सतर्क रहने की जरूरत है। इसलिए ये इंटरनेट के माध्यम से कमाना या ये स्कीम में इतने पैसे लगाना, इतने टाइम बाद इतने मिल जाएंगे, करोड़ हो जाएंगे, अरबों हो जाएंगे, लाखों हो जाएंगे, तो ये छलावे में कभी ना आए, क्योंकि ये सिर्फ आपका नुकसान करने के लिए है। Rahudev हो सकता है भ्रमित करने के लिए हो, और भ्रमित भी उन्हीं को करेंगे जिनके वो मारक हैं। जो सही होंगे या जिनके अच्छी स्थिति में उनको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी, उनको ऐसी योजनाओं का पता भी नहीं होगा और उनको मतलब भी नहीं होगा, लेना देना भी नहीं उनको इस बात से। लेकिन बाकी जो लोग हैं ना, वो यहाँ आकर फंसेंगे और अपना पैसा डुबवा देंगे। इसलिए भारत सरकार भी समय समय पर उनके बस में जितना है वो करती रहती है, लेकिन हमें भी अपनी समझदारी काम में लेनी है। तो आप जरूर बताइएगा कि मैं किस कंपनी या मैं किस स्कीम की बात कर रहा हूं जिसका भी बहुत प्रचलन है, बहुत शोर है, बहुत वर्ल्ड वाइड चीज है, हल्ला मच रहा है बहुत ज्यादा। मशीनों से संबंधित कार्य, भारी मशीनरी जो भी है उनको करने का या उनको उनसे जो भी रिलेटेड काम है, उनसे रिपेयरिंग का रिलेटेड काम है, वो भी इसी के अंतर्गत है। उनको बनाना, उनसे इंस्टॉलेशन या जो कुछ भी है वो सब काम इसमें आता है। तामसिक पदार्थ, जिस चीज से आपको नशा आता है, जिस चीज की तलब लगती है, मैं भगवान से यही प्रार्थना करूंगा कि ये जो वीडियो देख रहे हो उनमें किसी प्रकार की कोई बुराई नहीं हो। गुटखा, तंबाकू, सिगरेट या जो भी ड्रग्स, चरस वगैरह इस तरह के समाज में बहुत बुरे नशे चलते हैं, वो सब इन्हीं के अंतर्गत आते हैं और इनमें कोई ना फंसा हो, क्योंकि ये जो व्यापार करने की ताकत है या ये जो व्यापार करना जिसके अंडर में आता है वो राहु देव ही है। वो ये सब कार्य करवाते हैं और बहुत बेशुमार बेनिफिट उसमें कमाते हैं। लेकिन समाज का अहित करके कोई पैसा कमाया हुआ कभी किसी काम का नहीं होता है। चोरी का माल मोरी में, आपने सुनी होगी ये कहावत, तो इसी तरीके से ये बात है। तो इसलिए रिकमेंडेशन इसको भी बिल्कुल नहीं है कि कोई ये करे, लेकिन जो है बताना तो जरूरी रहता ही है, आप जानते हैं। राजनीतिज्ञ बन सकता है, ये काम बिल्कुल किया जा सकता है। राहु किसी के सही जगह पे बैठा है, कहीं अच्छी जगह पावर दी है उसने और उसकी दशा चल पड़ी है, तो बंदा राजनीति में जाएगा। झूठ, छल, कपट, प्रलोभन, लोभ, मोह सब कुछ करके एक अच्छा राजनीतिज्ञ बन सकता है। बाद में जो होगा देखा जाएगा, लेकिन अपनी लाइफ सेट करने में ये माहिर होते हैं अगर उनका प्रभाव है। रबर का कार्य, रबड़ जो होता है आज किस चीज में काम में नहीं आता। लगभग हमारी जिंदगी के अंदर 20 से 30% हिस्सा रबड़ का है। चाहे टायर ले लीजिए, चाहे घर में कुछ काम हो उससे ले लीजिए, और बहुत सारे इसके उपयोगी पदार्थ बनते हैं जो कि रबड़ का काम है। कमीशन एजेंट, कमीशन एजेंट का काम बहुत अच्छा किया जा सकता है। इसके बारे में और अभी आगे बात करते हैं। इनके कई जगह पे काम होगा कमीशन एजेंट का। शेयर मार्केट में डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, कमीशनबाजी, सब तरीकों के काम में राहुदेव का पूर्ण योग है। अगर आप शेयर मार्केट में कमा पा रहे हैं तो राहुदेव की अच्छी दृष्टि, अच्छी प्लेसमेंट की वजह से होगा। और अगर शेयर मार्केट में घुसे और राहुदेव को आपने देखा नहीं उसके पहले कि राहुदेव की वजह से क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, तो लाखों करोड़ों जितने लगाए वो सब डूब सकते हैं। ऐसी कंडीशन बनती है, क्योंकि करेक्शंस आते हैं, आप देख, आपने देखे होंगे, उस करेक्शन के अंदर कई लोगों की संपत्ति चली जाती है। तो वो कहीं ना कहीं राहुदेव का ही मिसमैनेजमेंट या राहुदेव का मिसगाइडेंस आपकी जिंदगी में अगर हो जाए तो ऐसा संभव है कि शेयर मार्केट से लॉस ही होगा। हालांकि इसकी भी रिकमेंडेशन तो नहीं है, मगर इसका एक तरीका है करने का, अगर वैसे किया जाए तो शेयर मार्केट आपको काफी फायदा दे सकता है। पर फिलहाल इसके लिए मामला 50-50 है। अब देखते हैं सड़क का कार्य। जो सड़क का कार्य होता है इसमें शनिदेव की भी आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन लाइन वाला कार्य है, तो शनि राहु का हिसाब किताब देखकर ही सड़क का कार्य यानी ठेकेदारी लाइन के अंदर जाया जा सकता है। स्पेशली रोड कॉन्ट्रैक्टर्स जो होते हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। घटिया और एडल्ट फिल्म्स, इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे, आप स्वयं समझदार हैं, क्योंकि अगर यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं समझदारी तो अच्छी खासी होगी, इसलिए देख रहे हैं। घटिया व एडल्ट फिल्म जिसमें न्यूड सीन्स करने की ताकत, न्यूड सीन्स फिल्माने की ताकत या इससे रिलेटेड जो भी पॉर्न फिल्में होती है उनका कारोबार इसी के अंतर्गत आता है। युद्ध में काम आने वाले हथियार, दोस्तों आपने देखा होगा इनके दान के सेक्शन में चाकू वगैरह जो है हम दान करवाते हैं इनका। और बड़ी बड़ी जो है ये स्केल्स पे इंडस्ट्रीज है जिनमें ये इस तरह के काम होते हैं, या हथियार बनाने की जो है ये राहु के वजह से ही संभव है, अदरवाइज ये बड़ा डेयरिंग का काम है, आसान नहीं है। इसलिए ये काम खैर आम जन का है भी नहीं काम, लेकिन क्योंकि इनका काम है इसलिए बताना आवश्यक है। शर्त लगाने की जो डेयरिंग है या शर्त में जीतने की जो ताकत है वो राहु देव की वजह से ही है। हो सकता है कुछ लोग वैसे भी जीत जाएं, लेकिन जो शर्त में जीतना या शर्त लगाने की जो पावर है वो राहु देव की वजह से संभव है। एक परफेक्ट मैकेनिक, मैंने मशीनों से संबंधित बात की थी, तो मशीनरी, मोटरसाइकिल, कार, रिपेयरिंग्स या जो भी है जिसे हाथ लगाते ही पता चल जाए कि फला चीज में फला बीमारी है, समझ लीजिए उस पर राहु का पॉजिटिव है जो भी रेस्पॉन्स है या पॉजिटिव असर है, इसीलिए उसको इतना परफेक्ट मैकेनिज्म मिला है। यानी उसके अंदर जो दिमागी जो एक ताकत है वो पहचानने की बीमारी को और उसको ठीक करने की, वो राहु का प्रभाव ही है। तो एक अच्छा मैकेनिक बनने के लिए एक अच्छे राहु की बहुत जरूरत है। कीटनाशक या पेस्टिसाइड्स का जो बिजनेस है, चाहे इसकी दुकान हो, चाहे इसकी फैक्ट्री हो, चाहे इसे बनाना हो, चाहे बेचना, ये सब कुछ काम इसी के अंतर्गत आता है। शेयर ब्रोकर्स, ये शेयर मार्केट की बात करी थी, और शेयर ब्रोकर, शेयर ब्रोकर मतलब जो आपको शेयर्स में खिलाते हैं, यानी अपना जो शेयर का दुकान चलाना है वो भी इनके अंतर्गत आता है। अब वो आपको कमीशन वगैरह पे और सब काम पे ये सब काम करके देगा या करवाएगा, ये जो भी कुछ है, तो ये कहीं ना कहीं इनके अंतर्गत आता है। कमोडिटी, कमोडिटी में भी लेना देना, फटाफट बेचना, फटाफट खरीदना, ये जो कमीशन बाजी या जो फटाफट गेन करना है वो सब काम इनके अंतर्गत आते हैं। इसमें रिस्क बहुत बड़ा है, रातों रात लोग या तो लखपति करोड़पति हो जाते हैं और या फिर रातों रात ही बर्बाद भी जल्दी होते हैं। बर्बाद होने की तादाद ज्यादा है बजाय ऊपर अच्छा मतलब पहुंचने की या ज्यादा कमाने की। तंबाकू प्रोडक्ट, सिगरेट, बीड़ी, गुटखा और भी जो कोई समाज में चलते होंगे आप जानते होंगे इन सब प्रोडक्ट्स को, ये सब इनके अंतर्गत आते हैं। अगर इनका कोई बिजनेस करता है तो बहुत अच्छा फल फूल सकता है, लेकिन रिकमेंडेशन नहीं है क्योंकि ये सब चीजें हमारे समाज को बिगाड़ती है। इसलिए ये सारी चीजें बताना जो आवश्यक था वो है आपके सामने। आप अपने विवेक से इनको चुनिए। अगर ऐसी सिचुएशन आपके सामने है या इनमें से कोई काम करना पड़े तो आप इनमें से वो काम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी राहु देव से संबंधित व्यापार और कार्य क्षेत्र। अब हमारा फाइनल टॉपिक बच रहा है केतुदेव। केतुदेव में योगकारक, मारक और उनके व्यापार। उसके बाद में कुछ नए टॉपिक्स और आपके लिए लाएंगे जिनसे पूरी तरह से ज्योतिष विज्ञान को हम एक दिन सीख जाएंगे और सब कुछ जान जाएंगे, ताकि कोई भी किसी को बेवकूफ ना बना सके या हम मिसगाइड ना हो। हम, हमारा उद्देश्य सिर्फ इतना सा है कि हम ज्योतिष विज्ञान को अच्छी तरह से समझ लें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. तब तक लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब का जो सिलसिला आप लोगों ने जारी रखा है उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। और आगे भी ऐसा आप जारी रखें ताकि मैं दोबारा धन्यवाद दे सकूं, उसके लिए best of luck, thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.